नवापारा शहर वासियों के लिए शनिवार का दिन बड़ी राहत और खुशियों भरा रहा, क्योंकि इस दिन नवापारा के दो और कोरोना पॉजिटिव मरीज कोरोना से जंग जीतकर वापस घर लौट आए। नगर वापसी आने वाले ये दो शख्स एक अस्पताल का कर्मचारी है तो वहीं दूसरा शीतलापारा का रहने वाला है, जो अब बिल्कुल स्वस्थ होकर माना कोविड अस्पताल से वापस आ गए हैं। वहीं जानकारी प्राप्त हुई है कि नवापारा से बचा आखिरी मरीज भी जल्द स्वस्थ होकर घर लौटेगा, जिसका इंतजार भी बेसब्री से नवापारा वासियों को है। अस्पताल में कार्यरत स्वास्थ्य कर्मी महेंद्र दीवान सहित बल्ला साहू के घर लौटने पर उनके परिवार और पड़ोसियों ने फूल बरसाकर, थाली व तालियां बजाकर अभूतपूर्व स्वागत किया। दोनों को उनके आवास छोड़ने से पहले एम्बुलेंस उन्हें शासकीय अस्पताल से ले आई, जहां सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के डॉक्टर लोकेश पारकर, प्रदीप यदु सहित सभी कर्मचारियों ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। उन्हें गुलाब का फूल व श्रीफल देकर सम्मान किया। अस्पताल कर्मचारी दीवान व बल्ला साहू ने अस्पताल परिसर में स्थापित भगवान हनुमान से स्वस्थ होकर वापस लौटने पर पूजा अर्चना की, जिसके बाद उन्हें उनके घर तक छोड़ा गया। सर्वप्रथम बल्ला साहू जो शीतलापारा का युवक था, उसका स्वागत मोहल्ले वासियों व उनके परिजनों ने फूल व ताली थाली बजाकर किया। बल्ला को सकुशल देख उनके परिजन सहित मोहल्ले वासियों की आंखों में खुशी के आंसू भर गए। अस्पताल कर्मचारी हेमेंद्र दीवान का पार्षद लोकिन अर्जुन सहित पूरे किसान पारा वासियों ने गर्मजोशी से स्वागत किया। स्वास्थ्य कर्मचारी के स्वागत में जो जोश वार्ड वासियों के अंदर देखने को मिला वह काफी शानदार था। अस्पताल कर्मचारी महेंद्र दीवान ने भी स्वागत पश्चात सभी का हृदय से आभार व्यक्त किया और कहा कि आज भले ही मेरा परिवार यहाँ नहीं है, मैं किराए से रहता हूँ, लेकिन मोहल्ले वासियों ने आज मुझे अपना समझकर जो आशीर्वाद दिया है उनके लिए मैं उनका सदैव आभारी रहूँगा। दोनों कोरोना योद्धाओं ने विक्ट्री का सिंबल दिखाकर स्वागत के लिए उमड़े लोगों का अभिनंदन किया। ज्ञात हो कि पिछले शनिवार 6 जून को नवापारा शहर में एक साथ चार कोरोना संक्रमित मरीज आए थे। इनमें से तीन पुरुष और एक सात साल की बच्ची थी। सभी को रात को ही कोविड अस्पताल माना भेज दिया गया था। उनमें से सबसे पहले त्रिशा ठीक होकर वापस गुरुवार को अपने घर पहुंची और शनिवार को अस्पताल कर्मचारी महेंद्र दीवान व शीतलापारा का बल्ला साहू लौट आया। अब एक आखिरी मरीज नवापारा से बच गया और उन्हें भी जल्द ही छुट्टी दिए जाने की उम्मीद है। शनिवार का दिन शहरवासियों के लिए दूसरी सबसे बड़ी खुशी का दिन था, क्योंकि नगर में मिले चार कोरोना पॉजिटिव मरीज में से तीन ठीक होकर सकुशल वापस आ चुके हैं, जिससे अब यह शहरवासियों के लिए किसी उत्साह से कम नहीं है। आखिरी शेष शख्स के जल्द स्वस्थ होने की मंगल कामना सभी ने की। दोनों कोरोना योद्धाओं के स्वागत के लिए मुख्य नगर पालिका अध्यक्ष भूपेंद्र उपाध्याय, शीतलापारा पार्षद प्रतिनिधि भूपेंद्र सोनी, किसानपारा के पार्षद लोकिन अर्जुन साहू, मुकेश निषाद, वीरेंद्र साहू, राकेश राजपूत, अनुराग राव, अनूप साहू, भागवत साहू सहित बड़ी संख्या में मोहल्ले वासी उपस्थित थे। शीतलापारा के पार्षद प्रतिनिधि भूपेंद्र सोनी ने कहा कि यह खबर मोहल्ले सहित नगर वासियों के लिए सुकून भरी है कि आज जो दो और लोग पूरी तरह से स्वस्थ होकर वापस आ गए। भूपेंद्र सोनी ने नवापारा से बचे एक और मरीज की जल्द ही सकुशल वापसी की कामना भगवान से की। वहीं किसान पारा के पार्षद लोकिन अर्जुन साहू ने कहा कि दोनों कोरोना योद्धाओं का स्वागत है। अब ऐसा लग रहा है कि जल्द ही हमारा नवापारा कोरोना से मुक्त होगा। वहीं सीएमओ भूपेंद्र उपाध्याय ने उपस्थित जनों से कोरोना की रोकथाम और बचाव के लिए सावधानियां बरतने की अपील की। उन्होंने लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन, सैनिटाइजर का उपयोग व चेहरे पर मास्क लगाने की बात कही। DNX TV के लिए नवापारा राजिम से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।